ब्रिटेन में 1780 के दशक और 1850 के दशक के बीच उद्योग और अर्थ विवस्था का जो रूपांतरन हुआ उसे प्रथम और द्योगी क्रांती के नाम से जाना जाता है इस क्रांती के ब्रिटेन में दूरगामी प्रभाव हुए बाद में यूरोप के अन्य देशों और संयुक्तराज अमेरिका में भी ऐसे ही परिवर्तन हुए और इन परिवर्तनों का उन देशों तता शेश विश्व के समाज और अर्थ विवस्था पर भी काफी प्रभाव पड़ा ब्रिटेन में उद्योगिक विकास का ये चरण नई मशीनों और तकनीकियों से गहराई से जुड़ा है इन मशीनों तथा तकनीकों ने पहले की हस्त शिल्प और हत्खरगा उद्योगों की तुलना में भारी पैमाने पर माल के उत्पादन को संभव बनाया ब्रिटेन के उद्योगों में शक्ती के एक नई इस रोत के रूप में भाप का व्यापक रूप से प्रयोग होने लगा था इसके प्रयोग से जहाजों और रेल गाडियों द्वारा परिवहन की गती और अधिक तेज हो गई जिन आविश्कार करताओं तथा व्यापारियों ने परिवर्तन लाने में योगदान दिया था उन में से बहुत से लोग व्यक्तिकत रूप से ना तुधनवान थे और ना ही वे बुनियादी विज्ञानों जैसे भौतिकी तथा रसायन में शिक्षित थे आगे चलकर ओद्योगी करण के कारण कुछ लोग तो सम्रिद्ध हो गए पर इसके प्रारंबिक दोर को लाखों लोगों के काम करनी की खराब एवं बत्तर रहन से इनकी परिस्थितियों से जोड़ा जाता है इन में स्तुरियां और बच्चे भी शामिल थे इससे विरोध भड़क उठा फल्स्वरूप सरकार को कारे करनी की परिस्थितियों के नियंतरण के लिए कानून बनाने पड़े और जोड़्योगिक रांती शब्द का प्रियोग यूरोपिय विद्वानों जैसे फ्रांस में जॉर्जिस मिशले और जर्मनी में फ्रेडरिक एंजल्स द्वारा किया गया था अंग्रेजी में शब्द का प्रियोग सर्व प्रथम दार्षनिक एवं अर्थ शास्त्री आर्नौल्ड टॉइन भी द्वारा उन परिवर्तनों का वर्णन करने के लिए किया गया था जो ब्रिटेन के ओध्योगिक विकास में 1760 और 1820 के बीच हुए थे इस दोरान ब्रिटेन में जॉर्ज दृतिय का शासन था जिसके बारे में टॉइन भी ने ओक्सवोर्ड विश्व विद्याले में कई व्याख्यान दिये थे ब्रिटेन में ही क्यों हुई शुरुवात ब्रिटेन पहला देश था जिसने सर्व प्रथम आधुनिक ओध्योगी करण का अनुभव गिया था ये सत्रवी शताबदी से ही राजनायतिक दृष्टी से मस्बूत एवं संतुलित रहा था और इसके तीनों हिस्सों इंग्लेंड, वेल्स और स्कॉटलेंड पर एक ही राज्टंत्र यानि समराट का एक छत्रशासन था इसका अर्थ ये था कि संपून राज्ज में एक ही कानून विवस्था, एक ही सिक्का यानि मुद्रा प्रणाली और एक ही बाजार विवस्था थी इस बाजार विवस्था में स्थानिय प्राधिकर्णों का कोई हस्तक शेप नहीं था यानि वे अपने इलाके से होकर गुजरने वाले माल पर कोई कर नहीं लगा सकते थे जिससे कि उसकी कीमत बढ़ जाती सत्रवी शताबदी के अंत तक आते आते मुद्रा का प्रयोग, विनियम यानि आदान प्रदान के माध्यम के रूप में व्यापक रूप से होने लगा था तब तक बहुत से लोग अपनी कमाई वस्तों की बजाए, मस्दूरी और वेतन के रूप में पाने लगे और गाउं की सार्वजनिक जमीनों को घेर लिया, इस प्रकार उन्होंने अपनी बड़ी बड़ी भू समपदाएं बना ली, जिससे खाद्य उत्पादन की व्रिद्धी हुई इस से भूमिहिन किसानों और गाउं की सार्वजनिक जमीनों पर अपने पशु चुराने वाले चरवाहों एवं पशु पालकों को कहीं और कामधंदा तलाशने के लिए मजबूर होना पड़ा, उन्हों में से अधिकांश लोग आस-पास के शेहरों में चले गए अठार्मी शताबदी से यूरोप के बहुत से शेहर शेत्रफल और आबादी दोनों ही द्रिस्टियों से बढ़ने लगे यूरोप के जिन 19 शेहरों की आबादी 1750 से 1800 के बीच दोगुनी हो गई थी, उनमें से 11 ब्रिटेन में थे इन 11 शेहरों में लंदन सबसे बड़ा था, जो देश के बाजारों का केंद्र था बाकी बड़े-बड़े शेहर भी लंदन के आस-पास ही स्थित थे लंदन ने संपूर्ण विश्व में एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर लिया था अठार्वी शताब्दी तक आते आते भूमंडलिय व्यापार का केंद्र इटली तथा फ्रांस के बंदरगाह से हटकर हॉलन्ड और ब्रिटेन के अट्लांटिक बंदरगाहों पर आ गया था लंदन ने संपूर्ण विश्व में भी एक महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त कर लिया था साथ ही लंदन, इंगलेंड, अफ्रीका और वेस्ट इंडीज के बीच स्थापित त्रिकोर्णिय व्यापार का केंद्र भी बन गया अमेरिका और एशिया में व्यापार करने वाली कंपनियों के कारियाले भी लंदन में ही थे इंगलेंड में विभिन बाजारों के बीच माल की आवाजाही प्रमुक रूप से नदी मार्क से और समुदरी तट की सुरक्षित खाड़ियों में पानी के जहाजों से होती थी रेल मार्क का प्रसार होने तक जल मार्गों का परिवहन स्थल मार्गों की तुलना में सस्ता पड़ता था 1780 के दशक से 1850 के दशक तक बिटेन में जो अध्योगी करण हुआ उसके कुछ कारण हम आपको बता चुके हैं जैसे गाउं से आए अनिक गरीब लोग नगरों में काम करने के लिए उपलब्ध हो गए बड़े बड़े उद्योग धंदे स्थापित करने के लिए आवश्यक रिन राशी उपलब्ध कराने के लिए बैंक भी मौझूद थे और परिवहन के लिए एक अच्छे विवस्था उपलब्ध थी अठारवी शितापदी में कुल मिलाकर जो 26,000 आविश्कार हुए उनमें से आधे से अधिक आविश्कार 1782 से 1800 तक की अवधी में हुए थे इन आविश्कारों के कारण अनेक परिवर्तन हुए कोईला और लोहा इंगलेंड इस मामले में सौब भागिशाली था कि वहां मशीनी करण में काम आने वाली मुखी सामगरियां कोईला और लोह आयस्क बहुत आयत में मौजूद थे इसके अलावा वहां उद्योग में काम आने वाले अन्यक हनिज जैसे सीसा, तामबा और टिन भी खूब मिलते थे लेकिन अठारवी शतावदी तक वहां इस्तिमाल योगी लोहे की कमी थी लोहे को पिगलाने की प्रिक्रिया के द्वारा लोग हनिज में से शुद्ध तरल धातू के रूप में निकाला जाता था सदियों तक इस प्रिक्रिया के लिए लकडी के कोईले यानि चारकोल का प्रयोग किया जाता था लेकिन इस कारे की कई समस्याएं भी थी लकडी का कोईला लंबी दूरी तक ले जाने के दोरान तूट जाया करता था इसकी अशुदिताओं के कारण घटिया किस्म के लोहे का ही उत्पादन होता था ये परियाप्त मात्रा में भी उपलब्द नहीं था क्योंकि लकडी के लिए जंगल काट लिये गए थे और ये उच्चितापमान पैदा नहीं कर सकता था इस समस्या का कई वर्षों से हल ढूंडा जा रहा था अंतते श्रोप शायर के एक डर्बी परिवार ने जो लोहे का एक्सपर्ड था इस समस्या का हल निकाल लिया आदिश अताबदी के दोरान इस परिवार की तीन पीडियों ने धातु कर्म उद्योग में क्रांती ला दी थी इस क्रांती का प्रारंब 1709 में प्रथम अबरहम डर्बी द्वारा किये गए आविशकार से हुआ ये धमन भट्टी यानि ब्लास्ट फ्यूरेंस का आविशकार था जिसमें सर्व प्रथम कोक का इस्तिमाल किया गया था कोक में उच्च ताप उत्पन करने की शक्ती थी और वो पत्थर के कोयले से गंद तथा अपद्रव्य निकाल कर तयार किया जाता था इस आविशकार के बाद भट्टी और लकडी के कोयले पर निर्वर नहीं रहना पड़ा इन भट्टीों से जो पिगला हुआ लोहा निकलता था उससे पहले की अपेक्षा अधिक बढ़िया और लंबी ढलाई की जा सकती थी इसके बाद ब्रिटेन की लोह उद्योग ने 1800 से 1830 के दौरान अपने उत्पादन को चोगुना बढ़ा लिया और उसका उत्पादन पूरे यूरोप में सबसे सस्ता था 1820 में एक टन धल्वा लोहा बनाने के लिए आठ टन कोयले की जरूरत होती थी लेकिन 1850 तक आते आते ये मात्रा घट गई और केवल दो टन कोयले से ही एक टन धल्वा लोहा बनाया जाने लगा 1848 तक ये स्थिती आ गई कि बिटेन द्वारा पिगलाए जाने वाले लोहे की मात्रा बाकी सारी दुनिया द्वारा कुल मिलाकर पिगलाए जाने वाले लोहे से अधिक थी कपास की कताई और बुनाई बिटेश हमेशा उन और संसे कपड़ा बुना करते थे सत्रिवी शताबदी से ही इंगलेंड भारत से बड़ी लागत पर सूदी कपड़ों की गाठों का आयात करता रहता था लेकिन जब भारत के हिस्सों पर East India Company का राजनितिक नियात्रन इस्थापित हो गया तब England ने कपड़े के साथ-साथ कपास यानी रूई का भी आयात करना शुरू कर दिया जिसकी England में आने के बाद कताई की जाती थी और उससे कपड़ा बुना जाता था बुनाई के काम को और अधिक कुशलता पूर्वक करने के लिए उत्पादन का काम धीरे-धीरे कताई गरों और बुनकरों के घरों से हट कर फैक्ट्रियों यानि कार खानों में चला गया 1780 के दशक से कपास उद्योग कई रूपों में ब्रिटिश उद्योगी करण का प्रतीक बन गया इस उद्योग की दो प्रमुक विशेष्टाएं थी जो अन्य उद्योगों में भी दिखाई देती थी कच्चे माल के रूप में आवश्यक कपास संपूर रूप से आयात करना पड़ता था और जब उससे कपड़ा तयार हो जाता था तो उसका अधिकांश भाग बाहर निर्यात के लिए भेजा जाता था इस संपूर प्रिक्रिया के लिए इंगलेंड के पास अपने उपनिवेश होना जरूरी था जिससे कि इन उपनेवेशों से कच्ची का पास भरपूर मातरा में मगाई जा सके और फिर इंगलेंड में उससे कपड़ा बना कर उनहीं उपनेवेशों के बाजारों में बेची जा सके ये उद्योग मुख्य रूप से कारखानों में काम करने वाली स्थ्रियों तथा बच्चों पर बहुत ज़्यादा निर्भड था इससे उद्योगी करण के प्रारम भिक काल की गिनोनी तस्वीर सामने आती है भाप की शक्ति प्रारम में जब ये पता चल गया कि भाप अत्यदिक शक्ति उत्पन कर सकता है तो ये बड़े पैमाने पर उद्योगी करण के लिए निर्नायक सिद्ध हुआ भाप की शक्ति का इस्तेमाल सर्व प्रथम खनन उद्योगों में किया गया जब कोयले और धातों की मांग बढ़ी तो उन्हें और भी अधिक गहरी खानों में से निकालने के प्रयासों में तेजी आई उस समय खानों में अचानक पानी भर जाना भी एक गंभीर समस्या थी थौमस सेवरी ने खानों से पानी बहार निकालने के लिए 1698 में माइनस फ्रेंड नामक एक भाप के इंजन का मॉडल बनाया भाप का एक और इंजन 1712 में थॉमस न्यू कॉमिन द्वारा बनाया गया इसमें सबसे बड़ी कमी ये थी कि कंडेंसिंग सिलेंडर के लगातार ठंडा होते रहने से इसकी उर्जा खत्म होती रहती थी भाप के इंजन का इस्तिमाल 1779 तक केवल कोईले की खानों में ही होता रहा लेकिन जेम्स वाट ने इसका एक और प्रियोग खोज निकाला वाट ने एक ऐसी मशीन विक्सित की जिससे भाप का इंजन केवल एक साधरन पंप की बजाए एक प्राइमर मूवर यानि प्रमुक चालक के रूप में काम देने लगा जिससे कारखानों में शक्ति चालित मशीनों को उर्जा मिलने लगी इसी इंजन की मदद से आगे चलकर रेल गाडियों का विकास हुआ और कच्चे माल को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में काफी आसानी हो गई दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक करें, शेर करें और कमेंट करें और हमारे चानल हिस्टॉरिक हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि हमारी हर नए वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे धन्यवाद